Hello guys, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ Mechanical Keyboard के बारे में, जो कि कॉस्मोबाइट कंपनी की ओर से आने वाला है। तो जैसे कि मैं लास्ट इसे वन ईयर से यूज़ कर रहा हूँ, तो वन ईयर बाद में इसका क्या कंडीशन है, कोई स्विच के अंदर मुझे प्रॉब्लम देखने को मिला है कि नहीं, या फिर ये प्रॉपरली वर्क कर रहा है कि नहीं, या फिर इसके लाइटिंग अफेक्ट के अंदर मुझे कोई इशू देखने को मिला है कि नहीं, वो सारी चीज़ें मैं मेरा रिव्यू शेयर करने वाला हूँ। तो ये मैंने अमेजन से परचेस किया था कुछ फोर्टीन हंड्रेड रुपीज़ से सिक्सटीन हंड्रेड रुपीज़ के बीच में। तो अमेजन पे डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, सेम इसी टाइप का कोई Mechanical Keyboard सेल कर रहा है टू थाउजेंड रुपीज़ का, टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड का। जो सेलर से मैंने परचेस किया उसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा।
जब आप लिंक पे क्लिक करो तो हो सके अमेजन एप्लीकेशन ना खुले और आपको प्राइस डिफरेंट देखने को मिले, तो ऊपर आपको तीन डॉट पे क्लिक करना है। इसके बाद में फिर ओपन इन ब्राउजर करके ऑप्शन देखने को मिलेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। उस पर जैसे क्लिक करोगे तो आपका अमेजन का एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा, जो सेलर से मैंने परचेस किया वो स्क्रीन ओपन हो जाएगी।
जब मैंने परचेस किया ऑफर भी चालू था, तो हो सके आपको भी कम प्राइस में मिल जाए। आप एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, प्राइस अप एंड डाउन भी होते रहता है। तो सबसे पहले मैं आपको इसका बिल्ड क्वालिटी दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हो वन ईयर बाद में इसका कहीं से भी कलर नहीं छूटा है, जैसे कि कलर डल हो जाना या फिर है ना कलर लाइट हो जाना, तो अभी तक आपको कोई ऐसा इशू देखने को नहीं मिलेगा। इसके अंदर आपको मेटल फिनिश देखने को मिल जाता है और एक कॉस्मोबाइट का ब्रांडिंग भी अभी सेम टू सेम जैसा नया लेते वैसा का वैसा अभी भी अवेलेबल है, तो ये भी हमारा डल नहीं हुआ है। और इधर आप देख सकते हो, इधर आपको लाइट इंडिकेट देखने को मिलेगा, ये सभी लाइट प्रॉपरली ब्लिंक कर रही है। और इधर जैसे कि मैं आपको और भी शो कर देता हूँ करीब से, तो कुछ इस टाइप का ओवरऑल पूरा इसका डिज़ाइन है। तो अब बैक साइड से मैं आपको शो कर देता हूँ। तो मैं इसको जो कि ना काफ़ी मतलब बहुत ज़्यादा टाइम तक यूज़ करता था। तो इधर आप जैसे तो इधर जो कि ये वन लेवल का आपको इसका हाइट इंक्रीज कर सकते हो। तो इस साइड से जो कि ये मेरा टूट चुका है, ये कैसे टूटा जो कि इसे मैं मतलब बहुत बार इधर उधर या फिर खसकाता था और जो कि है ना बार बार ऊपर नीचे वगैरह करता था, तो जिसकी वजह से ये मेरा निकल गया है। तो इसे मैं वापस से भी लगा सकता हूँ, पर मैंने अभी फ़िलहाल तो इसे लगाया नहीं है, तो मैंने सोचा कि आपको मैं क्लियर एंड कट शो भी कर देता हूँ। तो अभी तो फिलहाल मुझे हाइट इंक्रीज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, पर इसकी क्वालिटी भी बहुत ही अच्छी है। ग्रिप की बात करें, ग्रिप के रबड़ अभी तक नहीं निकले, ग्रिप के रबड़ ऐसे के ऐसे ही आपको देखने को मिल जाएगा। सो कुछ इस टाइप का आपको देखने को मिलेगा। अब लाइटिंग अफेक्ट की बात कर लेते हैं और बटन की बात कर लेते हैं। तो बटन के ऊपर जो कि आप जैसे थोड़े थोड़े जो कि मेरे फिंगर वगैरह के मार्क्स आ गए, फिर भी मैं इसे क्लीन करता रहता हूँ। आप भी क्लीन करते रहोगे तो ये क्लीन हो जाएगी, नहीं तो फिर आपके ऊपर दाग आ जाएगी। जैसे कि आप जैसे ये कॉर्नर के थोड़े से दाग और डस्ट लग गए, तो इसे जो कि आपको गिल्ले कपड़े से क्लीन करोगे तो आपका क्लीन हो जाएगा। लाइटिंग की बात करें, सभी बटन के अंदर अभी भी लाइट अवेलेबल है। अफेक्ट की बात करें, सभी अफेक्ट प्रॉपरली वर्क कर रहे हैं। तो जैसे कि आप इसका ब्राइटनेस कम ज़्यादा करते हो, ये भी प्रॉपरली फंक्शन वर्क कर रहा है। और इसके अंदर जितने भी अफेक्ट है डिफरेंट डिफरेंट टाइप के, वो सभी अफेक्ट भी प्रॉपरली वर्क कर रहे हैं। स्विच की बात करें, बीच में क्या हुआ था, एक जो कि स्पेस वाला स्विच के अंदर प्रॉब्लम आ गया था, तो ये वर्क नहीं कर रहा था। तो इसको मैंने ना जो कि ठीक कर लिया यूट्यूब पे वीडियो देख के, बहुत ही सिंपल प्रोसेस था। बस इसके अंदर जो कि मेरे डस्ट चले गए थे काफ़ी सारे, तो डस्ट जाने की वजह से जो कि ये वर्क नहीं कर रहा था। तो आपको पता है मैकेनिकल स्विच को आप रिमूव कर सकते हो इस तरह। तो इस तरह आपको रिमूव करना है। रिमूव करने के बाद में इस टाइप का आपको ब्रश देखने को मिलेगा, इस ब्रश को लेना है, आपको जो भी अगल बगल डस्ट दिखेगी उसे आपको क्लीन कर लेना है। तो ये चीज़ आपको याद रखना है, जब हम इस पर प्रेस करते हैं, प्रेस करते टाइम पे इसके बीच में जो कि कभी कभार डस्ट डस्ट चले जाते हैं, तो प्रेस करने के बाद में भी आप जोर का इसके अंदर फूक मारोगे तो भी आपका जो कि ये स्विच प्रॉपरली फिर से वर्क करने लग जाएगा। तो आपको ये चीज़ नहीं समझना है कि यार आपका कीबोर्ड ही ख़राब हो गया, अब यार आपको दूसरा कीबोर्ड लेना पड़ेगा, इससे कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ऐसे मैंने ये स्पेस वाला भी ठीक किया, शिफ्ट वाला भी ठीक किया, अब मेरे सारे की एकदम प्रॉपरली वर्क कर रहे हैं। तो बहुत ही अच्छे क्वालिटी का अभी भी प्रेजेंट में है। तो आप भी सोचोगे बजट रेंज में, जो कि ये कॉस्मोबाइट बजट रेंज में Mechanical Keyboard लॉन्च करता है, तो आप भी सोचो बजट रेंज में Mechanical Keyboard और अच्छा वाला परचेस करने के लिए वो मतलब ज़्यादा लॉन्ग टाइम तक चले तो इससे यार बेहतरीन आपको नहीं मिलेगा। और इसके स्विच भी आप चेंज कर सकते हो, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के स्विच आपको ऑनलाइन मिल जाएगी। आप अपने हिसाब से कलर के डिफरेंट डिफरेंट कलर के स्विच आप परचेस करके वो भी इनको जो कि रिमूव करके बाद में फिर इनमें लगा सकते हो। तो ये भी बहुत ही अच्छी चीज़ इन्होंने दी हुई है। सो इस कीबोर्ड के बारे में सभी चीज़ें बता दी, कुछ भी चीज़ मैं भूल गया तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो ये मैंने अमेजन से परचेस किया था कुछ 1400 से 1600 रुपीज़ के बीच में। अमेजन पे डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, सेम है कीबोर्ड के 1800, 2000, 2500 का सेल कर रहा है। जो सेलर से मैंने परचेस किया उसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा।
जब आप लिंक पे क्लिक करो तो हो सके अमेजन एप्लीकेशन ना खुले और आपको प्राइस डिफरेंट देखने को मिले, तो ऊपर आपको तीन डॉट पे क्लिक करना है। इसके बाद में फिर ओपन इन ब्राउजर करके ऑप्शन देखने को मिलेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। उस पर जैसे क्लिक करोगे तो आपका अमेजन का एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा, जो सेलर से मैंने परचेस किया वो स्क्रीन ओपन हो जाएगी।
जब मैंने परचेस किया ऑफर भी चालू था, तो हो सके आपको भी कम प्राइस में मिल जाए। आप एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, प्राइस अप एंड डाउन भी होते रहता है। और अभी नया वाला मॉडल भी लॉन्च हुआ है जिसके अंदर न्यूमेरिक की नहीं, ओनली आपको इतना साइज का ही कीबोर्ड चाहिए। आपके डेस्क पे स्पेस की थोड़ी सी कमी है तो आप जो कि है ना इतना साइज वाला कीबोर्ड भी परचेस कर सकते हो, तो वो भी मुझे बहुत ही अच्छा लगा। तो इसके लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना। तो आपका वीडियो अच्छा लगा जाता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और भी इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much for watching this video.